नमस्कार, News@9 प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं Amrit Upadhyay. आइए सबसे पहले आज की हेडलाइंस पर डालते हैं नजर। मद्रास उच्च न्यायालय ने तमिलनाडु हिंदू धार्मिक संस्थान को लेकर जारी किए निर्देश। तमिलनाडु सरकार बनाएगी पांच सदस्यीय समिति। राज्य में आगम शास्त्रों के अनुसार बने मंदिरों की पहचान करेगी समिति। एससीओ की रक्षा मंत्री स्तरीय बैठक में शामिल होंगे रक्षा मंत्री। द्विपक्षीय मुद्दों पर होगी बातचीत। वर्तमान में आठ देश हैं इस संगठन के सदस्य। और स्वतंत्रता सेनानी पांडुरंग खानखोजे का नाम सुर्खियों में। मैक्सिको में होगा प्रतिमा का अनावरण। गदर आंदोलन में निभाई थी बड़ी भूमिका। खबरों की शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस बुलेटिन को पीडीएफ फॉर्मेट में पढ़ना चाहते हैं तो आप amrit upadhyay zero zero seven Telegram channel को ज्वाइन कीजिए, वहां इसकी पीडीएफ रोज उपलब्ध होगी। आइए खबरों की शुरुआत करते हैं। हाल ही में मद्रास उच्च न्यायालय ने तमिलनाडु हिंदू धार्मिक संस्थान कर्मचारी नियम 2020 के नियम सात और नौ के मद्देनजर निर्देश दिए हैं। इसके मुताबिक ये नियम उन मंदिरों पर लागू नहीं होंगे जो आगम शास्त्र की परंपराओं और विधियों के मुताबिक बने हैं और प्रशासित किए जाते हैं। उच्च न्यायालय की बेंच ने स्पष्ट किया कि एक विशेष आगम शास्त्र के अनुसार बनाए गए मंदिरों में अर्चक यानी पुजारियों की नियुक्ति आगम शास्त्र के अनुसार होनी चाहिए, न कि वैधानिक नियमों के अनुसार। नियम सात और नियम नौ के तहत मंदिर के पुजारियों की नियुक्ति के लिए योग्यता और आयु का निर्धारण किया जाता है। मुख्य न्यायाधीश ने तमिलनाडु राज्य सरकार को पांच सदस्यीय समिति गठित करने का भी निर्देश दिया है। यह समिति राज्य में आगम शास्त्रों के अनुसार बने मंदिरों की पहचान करेगी। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट की एक संवैधानिक पीठ ने शेषम्मल बनाम तमिलनाडु सरकार उन्नीस सौ बहत्तर और आदिशैव शिवाचार्य रगल नाला संगम बनाम तमिलनाडु सरकार दो हज़ार छह में कहा था कि सरकार की नियम बनाने की शक्तियों को मंदिरों के अनुष्ठानों और समारोहों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। संविधान पीठ ने इस बात पर प्रकाश डाला था कि वैखानस शास्त्र के तहत केवल भृगु, अत्रि, मारीचि और कश्यप ऋषि परंपराओं के अनुयायी और वैखानस माता पिता से पैदा हुई संतान ही वैष्णवों के वैखानस मंदिरों में पुजारी बनने के लिए योग्य होते हैं और केवल वे ही मूर्तियों को छू सकते हैं तथा अनुष्ठान कर सकते हैं। इनके अलावा कोई भी अन्य व्यक्ति न तो मूर्ति को छू सकता है, न पूजा कर सकता है और न ही गर्भगृह में प्रवेश कर सकता है।
आगम हिंदू वैदिक धर्म के महत्वपूर्ण ग्रंथ होते हैं। इनके तीन प्रकार बताए गए हैं, जिनमें पहला है वैष्णव आगम। इसके तहत पंचरात्र तथा वैखानस आगम मुख्य हैं। दूसरा शैव आगम है, जिसमें प्रमुख पाशुपत, शैव सिद्धांत, त्रिक, कामिक, सुप्रभेद आगम आते हैं। तीसरा है शाक्त आगम, जो देवी की आराधना से संबंधित है। इन आगमों को चार हिस्सों में बांटा जाता है, जिन्हें पाद कहते हैं। इनके नाम हैं क्रियापाद, चर्यापाद, योगपाद और ज्ञानपाद। क्रियापाद में मंदिरों के निर्माण, मूर्ति निर्माण और मूर्ति स्थापना से संबंधित विषय हैं। वहीं चर्यापाद में मूर्ति पूजा और अन्य पवित्र विधियों के बारे में बताया गया है। योगपाद में अष्टांग योग साधना और ज्ञानपाद में दार्शनिक विषयों का जिक्र आता है। दिल्ली उच्च न्यायालय ने एक मामले में टिप्पणी दी है कि मुस्लिम कानूनों के तहत यौवना अवस्था प्राप्त करने पर एक लड़की अपने माता पिता की सहमति के बिना शादी कर सकती है और उसे अपने पति के साथ रहने का अधिकार है, भले ही वो नाबालिग क्यों ना हो। न्यायालय ने एक मुस्लिम दंपति के मामले में यह टिप्पणी की, जिसने लड़की के माता पिता की इच्छा के खिलाफ शादी की थी। युवक बालिग है, जबकि उसके परिवार और पुलिस के मुताबिक लड़की नाबालिग थी। मामले में दिल्ली उच्च न्यायालय ने पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय के एक आदेश का जिक्र किया, जिसमें हरियाणा उच्च न्यायालय ने सरदिनशाह फरदुंजी मुल्ला द्वारा लिखी गई मोहम्मडन कानून के सिद्धांत किताब का संदर्भ दिया था। न्यायमूर्ति ने आगे कहा कि अगर लड़की ने शादी के लिए सहमति दी है और वो खुश है तो राज्य उसके प्राइवेट स्पेस में दखल नहीं दे सकता और शादी को इन आधारों पर अवैध नहीं ठहरा सकता। साथ ही ये भी कहा गया कि ऐसा करना राज्य द्वारा व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अतिक्रमण करने के समान होगा। न्यायमूर्ति ने आदेश में कहा कि ये निर्णय पहले के एक फैसले से अलग है, जिसमें पोक्सो एक्ट लगाया गया था। उस मामले में पीड़िता और आरोपी के बीच कोई शादी नहीं हुई थी और शादी से पहले यौन संबंध स्थापित किए गए थे। शारीरिक संबंध स्थापित करने के बाद आरोपी ने अभियोजक से शादी करने से इनकार कर दिया था। दूसरी ओर वर्तमान मामला शोषण का मामला नहीं है, बल्कि एक ऐसा मामला है जहां याचिकाकर्ता एक दूसरे को चाहते थे और मुस्लिम कानूनों के अनुसार उन्होंने शादी कर ली, उसके बाद शारीरिक संबंध बनाए। दंपति पति पत्नी के रूप में एक साथ रह रहे थे और उन पर शादी से पहले यौन संबंध रखने का कोई आरोप नहीं था। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह उज्बेकिस्तान के ताशकंद में 24 अगस्त को होने वाली शंघाई सहयोग संगठन की डिफेंस मिनिस्टर मीट में भाग लेंगे। ये मीटिंग वार्षिक तौर पर आयोजित होती है। इस मीटिंग में कई द्विपक्षीय मुद्दों को संबोधित किया जाएगा, जिसमें रक्षा सहयोग, क्षमता निर्माण, ट्रेनिंग जैसे सामान्य मुद्दे और दोनों देशों को प्रभावित करने वाले मुद्दे जैसे आतंकवाद, ड्रग्स ट्रैफिकिंग, सीमा पार नियंत्रण और साइबर सुरक्षा में सहयोग पर खास तौर पर ध्यान रहेगा। आपको बता दें कि शंघाई फाइव ग्रुप 26 अप्रैल 1996 को चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस और ताजिकिस्तान के प्रमुखों द्वारा चीन के सीमावर्ती क्षेत्रों में सैन्य विश्वास को मजबूत करने के लिए बनाया गया था और इसी शंघाई फाइव के कार्यों और एजेंडा में विस्तार करने के बाद इसे शंघाई सहयोग संगठन का नाम दिया गया।
एससीओ यानी शंघाई सहयोग संगठन एक अंतर सरकारी संगठन है। इसकी स्थापना 5 जून 2001 को शंघाई में हुई थी। एससीओ में वर्तमान में आठ सदस्य देश चीन, भारत, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस, पाकिस्तान, ताजिकिस्तान और उज्बेकिस्तान हैं। चार पर्यवेक्षक राज्य हैं अफगानिस्तान, बेलारूस, ईरान और मंगोलिया। ये पूर्ण सदस्यता में शामिल होने के इच्छुक हैं और छह डायलॉग पार्टनर्स हैं। 2001 में अपनी स्थापना के बाद से एससीओ ने मुख्य रूप से क्षेत्रीय सुरक्षा मुद्दों, क्षेत्रीय आतंकवाद, जातीय अलगाववाद और धार्मिक उग्रवाद के खिलाफ अपनी लड़ाई पर ध्यान केंद्रित किया है। एससीओ की प्राथमिकताओं में क्षेत्रीय विकास शामिल है। भारत और पाकिस्तान 9 जून 2017 को इस संगठन में शामिल हुए थे। हाल ही में प्रकाशित लैंसेट रेस्पिरेटरी जर्नल में डॉक्टरों ने पांच साल से कम उम्र के बच्चों में टोमेटो फ्लू नामक नए गैर मृत्युकारक वायरस के उभरने पर चिंता जताई है। डॉक्टरों ने कहा कि भारत में फ्लू की पहचान सबसे पहले केरल के कोल्लम जिले में हुई थी और लगभग दो महीने में पांच साल से कम उम्र के बिरासी बच्चे इस फ्लू से संक्रमित हो चुके हैं। जर्नल में आगे कहा गया है कि इस स्थानिक वायरल बीमारी ने पड़ोसी राज्यों तमिलनाडु और कर्नाटक में पैर पसार लिए हैं। इसके अलावा कई केसेज ओडिशा राज्य में भी पाए गए हैं। अभी तक केरल, तमिलनाडु और ओडिशा के अलावा भारत में कोई अन्य राज्य इस वायरस से प्रभावित नहीं हुआ है। आपको बता दें कि tomato flu Coxsackie virus A sixteen के कारण होता है। यह एंटेरो वायरस परिवार से जुड़ा हुआ है। Hand foot and mouth disease enterovirus के कारण बचपन में बार बार होने वाली बीमारी है, जिसमें बच्चों को बुखार, शरीर पर रैशेज हो जाते हैं। बच्चों को प्रभावित करने वाले टोमेटो फ्लू के प्राथमिक लक्षण चिकनगुनिया के समान होते हैं, जिसमें तेज बुखार, रैशेज और जोड़ों में तेज दर्द शामिल है। अन्य वायरल संक्रमणों की तरह अन्य लक्षणों में थकान, उल्टी, दस्त, डिहाइड्रेशन, जोड़ों की सूजन, शरीर में दर्द इत्यादि शामिल हैं। लैंसेट ने बताया कि अन्य प्रकार के इन्फ्लुएंजा के समान टोमेटो फ्लू बहुत संक्रामक है और बच्चों में टोमेटो फ्लू के संक्रमण का खतरा बहुत ज्यादा है। चूंकि टोमेटो फ्लू चिकनगुनिया, डेंगू और hand foot and mouth disease के समान है, इसलिए इसका इलाज भी इन्हीं बीमारियों जैसा ही है। इस बीमारी में जलन और रैशेज से राहत के लिए आइसोलेशन, आराम, ज़्यादा लिक्विड डाइट लेना इत्यादि सामान्य उपचार हैं और बुखार और शरीर में दर्द होने पर डॉक्टर के द्वारा प्रेस्क्राइब्ड पैरासीटामोल और अन्य दवाइयों की ज़रूरत होती है। हाल ही में पांडुरंग खान खोजे का नाम सुर्खियों में आया। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला मैक्सिको में स्वामी विवेकानंद और महाराष्ट्र में जन्मे स्वतंत्रता सेनानी और कृषि वैज्ञानिक पांडुरंग खानखोजे की प्रतिमाओं का अनावरण करेंगे। ओम बिरला वर्तमान में पैंसठवें राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए कनाडा में हैं। उनकी ये यात्रा भारत के बाहर कम प्रसिद्ध भारतीय नेताओं या फ्रीडम फाइटर्स को सम्मानित करने के सरकार के प्रयासों का हिस्सा है। ऐसे ही एक महान फ्रीडम फाइटर पांडुरंग खानखोजे थे, जिन्हें बहुत कम लोग जानते हैं। चलिए आज मिलते हैं भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के ऐसे ही महानायक पांडुरंग खानखोजे के जीवन से। वर्धा में जन्मे पांडुरंग खानखोजे पर फ्रांसीसी क्रांति और अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का व्यापक असर था।
हिंदू धर्म सुधारक स्वामी दयानंद और आर्य समाज के आंदोलनों से प्रभावित होकर खानखोजे के अंदर राष्ट्रभक्ति की भावना का संचार हुआ था। ब्रिटिश दमनकारी नीतियों और साम्राज्यवादी सोच के कारण खानखोजे ने क्रांतिकारी तरीकों और सैन्य रणनीति में आगे के प्रशिक्षण के लिए विदेश जाने का फैसला किया। इस समय उनकी सरकार विरोधी गतिविधियों के कारण ब्रिटिश सरकार का उन पर संदेह बढ़ता जा रहा था। विदेश जाने से पहले वे बाल गंगाधर तिलक से भी मिले। तिलक ने उन्हें जापान जाने की सलाह दी। जापान और चीन के राष्ट्रवादियों के साथ समय बिताने के बाद खानखोजे अंततः अमेरिका गए, जहां उन्होंने कृषि के छात्र के रूप में कॉलेज में दाखिला लिया। लेकिन एक साल बाद वो भारत छोड़ने के अपने मूल उद्देश्य को पूरा करने के लिए कैलिफोर्निया में माउंट तमालपाइस सैन्य अकादमी में शामिल हुए। खानखोजे 1914 में बनी गदर पार्टी के संस्थापक सदस्यों में से थे। अमेरिका में रहते हुए खानखोजे ने लाला हरदयाल से मुलाकात की। सैन्य अकादमी में खानखोजे मैक्सिको के कई लोगों से मिले। वे 1910 की मैक्सिकन क्रांति से प्रेरित हुए, जिसने मैक्सिकन तानाशाही शासन को उखाड़ फेंका था। उन्होंने अमेरिका में खेतों में काम करने वाले भारतीय श्रमिकों के साथ संपर्क किया और भारतीय स्वतंत्रता प्राप्त करने की कई रणनीतियों पर चर्चा की। वहां उन्होंने मैक्सिकन श्रमिकों से भी मुलाकात की। श्रमिकों के साथ खानखोजे ने भारत में अंग्रेजों के खिलाफ कार्रवाई की योजना बनाई थी, लेकिन प्रथम विश्व युद्ध के कारण सफलता नहीं मिली। फिर वे पेरिस में भीकाजी कामा के पास पहुंचे और रूस में व्लादिमीर लेनिन सहित अन्य नेताओं से भी मुलाकात की। भारत की आज़ादी के लिए उनसे समर्थन मांगा। चूंकि वो यूरोप से निर्वासन का सामना कर रहे थे और भारत नहीं जा सकते थे, इसलिए उन्होंने मैक्सिको में शरण मांगी। जल्द ही मैक्सिकन क्रांतिकारियों के साथ उनकी पूर्व मित्रता के कारण उन्हें मैक्सिको सिटी के पास चैम्पिंगो में नेशनल स्कूल ऑफ एग्रीकल्चर में प्रोफेसर नियुक्त किया गया। उन्होंने मकई, गेहूं, दालों और रबर पर शोध किया, ठंड और सूखा प्रतिरोधी फसलों की किस्मों का विकास किया और मैक्सिको में हरित क्रांति लाने के प्रयासों का हिस्सा बने। आइए अब सवालों के सेशन पर चलते हैं। सबसे पहले कल के सवालों का जवाब। कल के पहले सवाल का जवाब है ऑप्शन बी और दूसरे सवाल का जवाब है ऑप्शन ए। पहले सवाल के जवाब में बहुत सारे लोगों ने ऑप्शन सी बताया है, लेकिन आपको यहाँ कॉन्स्टिट्यूशनल और स्टैट्यूटरी में अंतर पता होना चाहिए। संवैधानिक और वैधानिक में आपको अंतर पता होना चाहिए, तो आप इस पर ध्यान दीजिएगा। आइए आज के सवालों पर ध्यान देते हैं। पहला सवाल है, पांडुरंग खानखोजे से संबंधित गलत तथ्य को पहचानिए। ऑप्शन, पांडुरंग खानखोजे का जन्म पंजाब में मोंगा में हुआ था। दूसरा ऑप्शन है, ये 1914 में बनी गदर पार्टी के संस्थापक सदस्यों में से एक थे। तीसरा, पांडुरंग खानखोजे कैलिफोर्निया में माउंट तमालपाइस सैन्य अकादमी में शामिल हुए थे। और चौथा, उन्हें मैक्सिको सिटी के पास चैम्पिंगो में नेशनल स्कूल ऑफ एग्रीकल्चर में प्रोफेसर नियुक्त किया गया था। अगला सवाल, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एससीओ में ईरान, यूएई, भारत, कजाकिस्तान सदस्य हैं।
दूसरा कथन है tomato flu Coxsackie virus A sixteen के कारण होता है। और तीसरा, पंचरात्र तथा वैखानस महत्वपूर्ण शैव आगम है। उपरोक्त कथनों में से सत्य कथन कौन से हैं? केवल एक, केवल दो, एक और दो या फिर दो और तीन। तो उम्मीद है आप इन सवालों का जवाब कमेंट बॉक्स में देंगे। कल के एपिसोड में मैं पहले इन सवालों को देखूंगा और फिर आपको इसका जवाब बताने के बाद नए सवाल आपसे शेयर करूंगा। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही रखते हैं। उम्मीद है आपको ये पहल अच्छी लग रही होगी। अपने दोस्तों के साथ इस बुलेटिन को शेयर कीजिए। आज के लिए इतना ही। कल रात नौ बजे फिर से मुलाकात होगी इस बुलेटिन में। नमस्कार।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।